नमस्ते आदा आप सस्रीयकाल केमचो रंजू के रेसिपीस चनल में आप सभी का एक बार फिर स्वागते हैं मेरी पहली वीडियो गाजर का हलवा थी और आज काफी अरसे बाद मैं फिर से गाजर का हलवा बनाने जा रही हूँ लेकिन इसमें कुछ चेंठीज है इसमें मैं डालने जा रही हूँ खोया यानी मावा तो आईये जानते हैं खोये वाला गाजर का हलवा बनाने के लिए हमें क्या-क्या समवगा चाहिए खोये वाला गाजर का हलवा बनाने के लिए हमें चाहिए गाजर जो ताजे और रस्तेले होने चाहिए खोया यानि मावा कंडेंस्ड मिल्क यानि मिठाई मेट थोड़ा सा चीनी बादाम इसे छोटे टुगड़ों में काट लेंगे काजू इसे भी छोटे टुगड़ों में काट लेंगे घी और इलाइची इसे हम उट लेंगे बारिक यह गाजर को अच्छे से धोले गाजर को धोने के बाद इस तरह से छिल ले गाजर को छिलने के बाद इस तरह से कट बुकस कर लें हाग को समभाल के इस देखिए मैं गेस अन कर रही हूँ गाजर का हलो में कुकर में बना रही हूँ अगर आप चाहे तो आप कड़ाय में भी बना सकते हैं कुकर गरम हो गया है इसमें मैं घी डाल रही हूँ गाजर की मातरा 2 किलो है तो मैं 4-5 चमच घी डाल रही हूँ गी गरम होते ही इलाइची डालनेंगे जो मैंने कूटके रखा है और तुरंथ ही जो कद्दू कस्किया हुआ गाजर है उसे भी डालनेंगे नहीं तो इलाइची जलने का टेस्ट आएगा इस तरह से जीरे से रखे हाथ बचाकर आराम से खेला के रखे अब हम इसे चलाएंगे मेरा हो गया है अब मेरा सारा गाजर जीम में हम गाजर को अच्छे से मिख्स करेंगे मिज़्यमाच पर इससे अच्छे से मिलाईये इस तबना घीम अगजर को इसे तरह से ब्हूनते रहना है ये ब्हूनते ब्हूनते उसका तलर चैंज़ होगा गाजर को मैंने अच्छे से भूंग गया है या अधा पक गया है अब इसमें मैं चीनी डालूँगी चीनी कम ही डालूँगी क्योंकि कंडेंस्ट मिल्क डालना है और कंडेंस्ट मिल्क अपरे ही मीठा होता है और इसको चीनी डालने के बाद इस तरह से मिला लीजे चिरी में आने के बाद इसे हम ढख देंगे और दो सिटी लगाएंगे गाजर को मैंने सिटी लगा लिया है अब इसमें मैं मिठाई में डाल रही हूँ अगर आप चाहे तो इसमें दूद्ध भी डाल सकते हैं दूद्ध डालने के बाद उसमें आपको चीनी की मात्रा बढ़ानी पड़ें अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसे पका लें जब तक यह पक रहा है, इसमें हम काजु बदाम डाल देते हैं, जिसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है, ताकि यह भी पकता रहा है हुआ को मैंने कदू कस कर लिया है, अब जो गाजर मैंने पका लिया है, उसमें अब इसे डाल कर मिला लेंगे अब इसे अच्छे से निक्स कर लें और थोड़ी देर इसे पका लें यह हमारा खोए वाला गाजर का हल्वा बनकर अब रेडी है, अब बारी है इसे सर्व करने के, खोए वाला गाजर का हल्वा बनकर बिल्कुल तयार है, गर्मा गरम खाने के लिए अब इसे थोड़ा सा गानेस कर लें कि अब आजू अब थोड़ा सा बना जा़ए तो देखा आपने खोएवाला गाजर का हल्वा बनाना कितना है, तो इसे बनाने की इसे यह आवसेक समग रहे हैं एक बार फिर नोट कर ले अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो रंचु की रेसिपिस चनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट भेजें प्रस्न पुछें और सेयर करें और हाँ पेल आइकन दबारा ना भूले ताकि मेरी यह वीडियो अप्लोड हो उसका नोटिफिकेशन आप तर पहुंचता रहे हैं यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का एक बार फिर से दिल से सुक्रिया